केंद्रिय मंत्री नितिन गड़करी ने नागपुर में एक कारेक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि पास साल बाद देश में पेट्रोल की जरूरत नहीं रहेगी उन्होंने कहा कि हम लोग इलेक्ट्रिक वहिकल और हरी तुर्जा के रास्ते पर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं गड़करी ने कहा कि आपकी कारे और स्कूटर पूरी तरह हरी हाइड्रोजन, इतिनौल, CNG या LNG पर आधरित होगी केंद्रिय सडक परिवहन एवं राजमार्ग मंतिरी नितिन गड़करी को हमेशा से नए प्रयोगों के लिए जाना जाता है उन्होंने कई कृतिमान स्थापिप किये हैं इसके अलावा वो सडकों वो गाडियों की सेफटी के साथ साथ ग्रीन एनरजी के इस्तमाल पर जोर देते रहते हैं हाली में हाइड्रोजन से चलने वाली कार के सवारी कर वो चर्चा में थे अब मंत्री ने एक दावा किया है कि अगले पाथ साल में भारत की सडकों से पेट्रोल कारे गायब हो जाएंगी उन्होंने यहां तक कह दिया कि पाथ साल के बाद भारत में पेट्रोल की जरूरत ही नहीं बचेगी उन्होंने उमीद जताई है कि आने वाले सालों में वानों म की मानद उपादी से सम्मानित किया गया था यहां भाशन के दोरान उन्होंने हरित हाइडरोजन इथनॉल और अन्या हरित इंधन के उपयोग पर जोर दिया उन्होंने कहा मुझे पूरा विश्वास है कि पास साल बाद देश से पेट्रोल खत्म हो जाएगा आपकी कारे और स इस प्रतिशत करने के लिए काम करने की भी अपील की अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूल होने चीए जो देता है फ्लाइवील एविएशन अकाडमी एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एर्लाइन और एरपोर्ट हॉस्पिटालिटी और टूरिजम मैंजमेंट